क्या आप एक अच्छे वर्काउट रूटीन को फॉलो कर रहे हैं उसके साथ आप एक अच्छे डाइट को भी फॉलो कर रहे हैं और आप बहुत जादे डिप्रेशन में चले गया हैं क्योंकि आप इतना सब कुछ कर रहे हैं उसके बाद भी आप एक पॉंड भी लूज नहीं कर पा रहे हैं हेलो एवरीवन वेल्कम बैक तू माई चैनल आज मैं आप सब के साथ बात करने वाली हूं ऐसे पास रीजन की कि क्यों आपका वेट कम नहीं दिखाता है मेजरिंग स्केल पे जबकि वह सिर्फ दो चार हफते में ठीक हो जाता है यह वेट गेन बहुत ही नॉर्मल है और इससे घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है सकेंड रीजन है गेनिंग मसल मास आपकी बाड़ी फैट लॉस कर रही होगी लेकिन अगर आपका डाइट सही है आप प्रोटीन ले रहे हैं आप स्ट्रेंग कर रहे हैं तो आप मसल मास भी गेन करेंगे जिसकी वजह से आपके वेट मेजरमेंट में ज्यादा डिफरेंस न अगर वो ढीला हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि आप मसल मास गेन कर रहे हैं और फैट लॉस कर रहे हैं तो आप फैट लॉस मोड में ही हैं तो इससे भी घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं है और जो तीसरा सबसे बड़ा रिजन है वह स्लिपिंग डिसॉर्डर अगर आप सब कुछ सही कर रहे हैं फिर भी आपकी स्लिपिंग क्वैलिटी अच्छी नहीं है तो आप कभी भी वेट लूस नहीं कर पाएंगे रात को फोन चलाना रात को मूवी देखना यह सब बंद करना पड़ेगा आप तभी वेट लूस कर पाएंगे आपको साथ से आठ गं ही मिलता है आपकी बॉड़ी रिकवरी मोड में तब रहती है तो आपको प्रॉपर रिकवरी चाहिए इसकी वज़े से आपको वेट लूस करते टाइम सोने का सबसे ज़्यादा ख्याल रखना पड़ेगा एंड नाव वर्फ रीजन वौटर इंटेग वाटर इंटिक बहुत जरुरी ए कंद न में हमें चार से पाशाच लिटर पानी पीना चाहिए तीन लीटर भी बहुत साही है लेकिन पिर भी अगर आप वेट लॉस जर्नी पे हैं आप मेहनत कर रहे हैं आप ट्रेंणिंग ले रहे हैं तो आपको चार से पास लीटर पानी जरूरी है ने तो आपकी बोड़ी वाटर रेटेंशन मोड में चली जाती है जिसे आपका वेट जादा दिखाई देता है जिस पे आपका पुरा वेट लॉस ही डिपेंड करता है वो है नौट फॉलोइंग प्रॉपर डाइट प्लैन आपको ऐसा लगता होगा कि आप वेट लॉस के लिए एक सही डाइट प्लैन पे हैं लेकिन हो सकता है कि आप जो भी कैलरी रिक्वाइर्मेंट है आपके बोड़ी सही फीगर आप तभी अचीव कर पाएंगे तो यह था पास्च रिजन जिसके वज़े सा बेट लॉस नहीं कर पाते हैं थैंक यू सो मच